Hello everyone, Raman's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इजी वेज पुलाव। Ingredients आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। पैन मैंने हीट कर लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबलस्पून घी। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। ये दो चम्मच घी डाल दिया है मैंने, ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। इसे इस तरीके से हिला लें ताकि जो हमारा घी है वो पूरी तरह फैल जाए। उसके बाद मैंने एक चम्मच राई डाली है और एक चम्मच जीरा। जीरे और राई को अच्छी तरह भुन भुन जाने देंगे। जैसे ही वो थोड़ा सा सिक जाएगा उसके बाद हम इसमें डाल, डालेंगे एक तेज़पान पत्ता, एक दालचीनी और एक मोटी इलायची। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक बारीक कटा प्याज। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। जैसे ही हमारे प्याज थोड़े से गोल्डन हो जाएंगे या थोड़े से पिंकिश हो जाएंगे, पक जाएंगे, उसके बाद इसमें मैं डाल दे रही हूँ ये बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची। मैंने दो शिमला मिर्ची ली है मीडियम साइज़ की, अगर एक बड़ी हो तो आप एक ही ले लें। इसके बाद मैंने एक गाजर डाली है बारीक कटी हुई चॉप्ड। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। इसके अलावा भी आप कोई से भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं जो भी सीज़न में हो या जो भी आपके पास घर में अवेलेबल हो। एक चम्मच नमक डाल रही हूँ मैं। इसे मिक्स कर लें अच्छी तरीके से। इसके बाद मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। ये वेज पुलाव बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम टाइम में ये रेडी हो जाते हैं और बहुत ही कम Ingredients के साथ। ये देखिए, इसमें एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। जैसे ही हमारे सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे और हमारी सब्जी थोड़ी सी पक जाएगी, उसके बाद ये मैंने सोक्ड चावल है, मैंने इसके अच्छे से वॉश करके आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो ऐसे भी अच्छे से वॉश करके डाल सकते हैं। इसे धीरे से आप टर्न करें ताकि जो हमारे चावल हैं वो टूटे ना।
देखिए, इसमें मैंने एक कटोरी चावल लिया है तो मैं दो कटोरी पानी डालूँगी। ऐसे ही हमेशा चावल के हम डबल पानी डालेंगे। चावल के पोर्शन से हमेशा डबल पोर्शन पानी का होगा। देखिए, मैंने एक कटोरी डाला है पानी और एक कटोरी और ऐड करी हूँ। आप चाहें तो कप के नाप से भी ले सकते हैं, जिस नाप का अपने चावल रहेंगे उसी नाप के आप पानी भी डालें। देखिए, ये उबाला आ रहा है। जैसे ही ये उबाला आने लग जाएगा, हम इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे और इसे लो फ्लेम लो फ्लेम कर देंगे, गैस हमारा सिम कर देंगे और इसे पकने देंगे। 10 मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारे जो चावल हैं वो पूरे पक चुके हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा पानी बाकी है चावल में, या चावल थोड़े से आपको लग रहे हैं कि गीले हैं, उसमें पानी बाकी है, तो आप इसको दो मिनट के लिए और पका सकते हैं लो फ्लेम पे। देखिए, चेक कर लेते हैं हमारे चावल पके हैं कि नहीं। देखिए, इजीली टूट रहे हैं और सॉफ्ट भी हो गए, मतलब हमारे चावल पक चुके हैं। मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। अब मैं चावल सर्व करूँगी। ये जो पुलाव है बहुत ही आसान है बनाना। आप इसे रायते के साथ या किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है खाने में और बहुत इजी है बनाना। मात्र 10 से 15 मिनट में ये चावल बन के रेडी हो जाते हैं। और आप देख सकते हैं कि ये हमारे चावल तैयार हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Please hit the bell icon. Subscribe करना मत भूलिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching.